नमस्कार दोस्तों आज हम एक रोचक टूल के बारे में जानेंगे जिसका नाम है नमबर बैलेंस इस टूल का परियोग हम गणित की अवधारनाओं को वेवारिक और मज़ेदार तरीके से सीखने के लिए करते हैं इस गतिविदी का उद्देश्य है संख्याओं की तुलना करना और जोड़ घटाव को सीखना नमबर बैलेंस में एक पैमाना होता है जिसमें 10 खंड होते हैं इन खंडों में 1 से 10 तक की संख्याओं दोनों और अंकित की गई हैं प्रते एक अंके नीचे एक पैग है जिस पर हम नीले रंके इन वेट्स को रख सकते हैं बेस को समतल सताय पर रखें और रॉड को इस प्रकार लगा है अब स्केल को ले और इसे रॉड में लगा दे अब पिन को बीच में डाले और दूसी ज़रव से बंद कर दे जरूरत पढ़ने पर स्केल को संतूलित करने के लिए कुछ पॉइंटर जिये गए हैं इस किट में 20 नीजे रंके वेट भी हैं जिन में से ये कुछ इस तरह हम बेस पर रख सकते हैं अब धारना सीखने से पहले हम इस केल में दी गई सभी संख्या को गिनेंगे सबसे पहले नंबर बैलेंस का उप्योग करने के लिए हमें उसके सिध्धानतों को समझना जरूरी है नंबर बैलेंस कुछ इस प्रकार काम करता है कि अगर मैं इसकी एक तरफ आठ पर वेट रखता हूँ और दूसी तरफ भी आठ पर वेट रखता हूँ तो नंबर बैलेंस संतूलित हो जाएगा यानि की आठ बराबर आठ इस तरह हम विद्धार्टियों को समानता की अवधार्णा से अवगत करा सकते हैं हम बैलेंस की एक तरफ पाँच पर वेट रखकर और दूसरी तरफ तीन पर वेट रखकर गति विद्धी को आगे बढ़ा सकते हैं क्या आप बता सकते हैं कि किस तरफ जुकाव अधिक है बैलेंस ये दिखाएगा कि वेट पाँच वाले की तरफ वेट तीन वाले से अधिक जुका हुआ है इससे हम ये निश्कर्ष निकाल सकते हैं कि पाँच तीन से बड़ा है या तीन पाँच से छोटा है इस तरह से बड़ा चोटा और बरावर की अवधार्णाओं को नमबर बैलेंस के माद्यम से सिखाया जा सकता है आई एम जोड की अवधार्णा पर आते हैं कोई भी दो संख्य हैं मान लीजिए हम दो और पाँच लेते हैं इसके लिए हमें बैलेंस की एक तरफ पाँच पर और दो पर वेट रखने हैं यह ऐसे क्या आप बढ़ा सकते हैं कि इन दो नमबर को बैलेंस में जोडने के लिए हम क्या करेंगे आईए प्रतन तूटी विदी का उपियोप करें और इन्हें जोडें सबसे पहले हमें दूश्री तरफ पाँच पर वेट डालना है ऐसे क्या यह बैलेंस संतुलित है नहीं इसे छे पर रखते हैं क्या आप यह संतुलित है नहीं अब इसे साथ पर रख कर देखते हैं क्या यह संतुलित है हाँ यह अब संतुलित है यह संतुलन दर्शाता है कि दो जमा पांच बराबर साथ होता है इसी प्रकार हम जमा के और भी उधारण अलग-अलग तरीकों से ले सकते हैं जैसे दो जमा साथ बराबर छे जमा तीन हम अब घटाव की अब धारणा को समझेंगे आईए नौ में से छे को घटाते हैं बैलेंस की एक तरफ नौ पर वेट रखते हैं और दूसरी तरफ छे पर वेट रखके देखते हैं अब साफ साफ देख रहे हैं इस तरफ जुकाव ज़ादा है क्योंकि नौ छे से बड़ा है हम बैलेंस को संतूलित करने के लिए छोटी संक्या के तरफ एक वेट रखेंगे चलिए जाजते हैं ये किस संक्या से संतूलित होगा एक नहीं दो नहीं तीन जी हाँ अब ये बैलेंस संतूलित है अत्हा हम ये निश्कर्ष निकाल सकते हैं कि नौ घटा छे बराबर तीन होता है इसे हम एक और तरीके से भी कर सकते हैं हम वेट को एक पर तब तक रखेंगे जब तक ये संतूलित ना हो जाए जैसे कि ये रखा मैंने इसको ऐसे फिर एक और वेट लिया इसको भी रख दिया एक पर ऐसे और फिर ये यहाँ पर इसको रख दिया ऐसे जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने बैलेंस को संतूलित करने के लिए यहाँ तीन वेट्स रखे हैं यानि नौ घटा छे बराबर तीन और इस तरह से हम नंबर बैलेंस का उप्योग करके संक्या पैचान, संक्या तुलना, जोड और घटाव की अबधारनाओं को बहुती मज़ेदार और रोचक तरीके से सिखा सकते हैं आपका दिन शुप हो